जीशान और सिकंदर कल रहीम चाचा की परीक्षा में सफल रहे इस परीक्षा में रहीम चाचा ने उनसे अस्थियों, पेशियों और शरीर के विभिन अंगों के चलन से संबंधित प्रश्न पूछे थे आज विद्याले में जीशान के मन में खयाल आया मनुश्यों के अलावा बहुत से जीव भी तो चलते फिरते हैं उन में से कई जीवों का गती में आना मनुश्य से अलग होता है शायद इसलिए क्यूंकि उनके अंगों के संब्रचना मनुश्यों से अलग होती है जीशान अपने विचार सिकंदर को बताता है ताकि इस बात पर अच्छे से चर्चा करी जाए सिकंदर ने कहा क्यों ना रविवार को चिडिया घर की सेर करी जाए दोनों ने इस बारे में विद्याले के पुस्तिकाले में भी अथेयन किया आखिर रविवार के दिन दोनों चिडिया घर पहुँच गए जहां भिन्न प्रकार के जानवरों को देखने का मौका मिला सबसे पहले वे सापों के बाड़े के पास पहुचे वो देखो सिकंदर वो अजगर कैसे धीरे धीरे आगे की और सा रख रहा है हाँ, जैसे कि मैंने पढ़ा था यह अंग्रेजी के सा या एस अक्षक की तरह अपने शरीर से वले बनाता है और पिछले वाले वले से आगे के शरीर को धक्का देता है वास्तम में यह केवल उस स्थान पर धक्का देता है जहां उसका शरीर मुड़ता है मज़े की बात यह है कि एक तरफ के धक्का देने से यह साप बाई तरफ आगे मुड़ता है और फिर इसे दूसरी तरफ से भी वैसे ही धक्का लगाना पड़ता है तब यह दाईयों और मुड़ पाता है ऐसे करते हुए वै आगे की तरफ बढ़ता है अच्छा, इसलिए साब चलते हुए अंग्लेजी के S जैसे निशान बना देता है काफी रोचक बात है अरे वहाँ एक शुतरमुर्ग दिखाई दे रहा है चलो उसे देखने चलते है वाँ, ये कितना बड़ा पक्षी है मैंने आज तक शुतरमुर्ग सिर्फ किताबों में ही देखा था पता है, ये उड़ नहीं सकता हाँ, और जानते हो एक शुतरमुर्ग इतनी जोर से लात मार सकता है कि अगर सर पे लग जाए, तो जान ही चली जाए यहाँ शुतरमुर्ग के बारे में यह भी लिखा है कि यह दो पैरों पर दौरने वाला दुनिया का सबसे तेज प्राणी है और साथ किलोमेटर प्रति घंटे की रफ़तार से भी तेज दौर सकता है क्या? ये सच में शानदार जीव है चलो आगे बढ़ते है देखो जीशान, बत्यके ये जल, स्थल, आस्मान और इधर से उधर कहीं भी जा सकती है यानि गती में आ सकती है ये चलती भी है, तैरती भी है, उड़ती भी है और मज़ेदार गोते भी लगा लेती है ये तो पक्षियों की सूपरमैन है ये देखो, यहां लिखा है बत्तक के पंजों में चिल्लिया होती है जो इनकी तैरने में साहेता करती है लेकिन इन चिल्लियों की वज़े से ये जमीन पर ज्यादा तेजी से चल नहीं पाती ये तो बहुत दिल्चस्प बात है वैसे सिकंदर, मेरे घर पर भी कोई है जो चल सकता है, तैर सकता है और उड़ सकता है कौन? तिल्चट्टा तिल्चट्टा ये तीनों काम कर सकता है तिल्चट्टे के छे पैर होते हैं उसकी पेशिया उसे तेजी से चलने में मदद करती है। ये पेशिया इतनी ताकतवर होती है कि तिलचट्टा आसानी से दिवारों पर चड़ जाता है। उसके पंख भी होते हैं जो की उसे कुछ समय तक उरान भरने में सक्षम बनाते हैं। छी तिल चट्टा कितना अजीब और डरावना होता है। चलो कोई और शांदर जानवर देखते हैं। क्यों ना मचली घर चलें। जीशान मचलीों की संरचना हमसे बहुत अलग होती है। इनकी पसली पंजर ही मुख्यता शरीर का आधार भूत डाचा होता है। और हाथ पैरो की बज़ाएं इनके हलके हलके पंग होते हैं। हाँ, इनके शरीर की ऐसी संगरचना की वज़े से पानी असानी से इनके आज पांस से होकर पह जाता है। इनके चप्टे पंग और पूच दिशा बदलने और तैरने में साहता करते हैं। क्या तुमने पंडुब्यों की तस् पंडुब्यों के अलाबा भी कई अद्बुट जीव हैं। ये देखो, समुदरी घोड़ा, जो कि शायद दुनिया का सबसे धीमा तैरने वाला जीव है। और यहां हैं कच्छुए, जैली फिश और ओक्टोपस। जीव की तरह लचीले होते हैं। ओक्टोपस के टैंटिकल्स उसे चलने में साहता करते हैं। उसकी और भी कई खूब्या होती हैं, जैसे की। झारे होते हैं झारे होती हैं। झारे होते हैं। झाल झाल